हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, अगर आपने डीडी फ्री डिश का mpeg4 setupbox खरीदा है यूट्यूब चलाने के लिए, यूट्यूब वीडियो टीवी पर देखने के लिए, तो आज दोस्तों मैं आपको इस वीडियो पर बताने वाला हूं कि आप किस प्रकार से अपने फ्री वाले setupbox को इंटरनेट से कनेक्ट करके यूट्यूब चला सकते हैं, टीवी पर यूट्यूब वीडियो देख सकते हैं। अगर आपके पास सीआरटी टीवी हो, चाहे दोस्तों आपके पास एलईडी टीवी हो, आप इस setupbox का यूज करके यूट्यूब चला सकते हैं। आपको दोस्तों इसके लिए क्या करना होगा तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह एक फ्री वाला mpeg4 setupbox है। इस पर दोस्तों आपको जो यूएसबी का सॉकेट है तो दो मिल जाता है, एक सामने एक पीछे। तो आप दोस्तों इसे इंटरनेट से कनेक्ट किस प्रकार से करेंगे, तो आपको इसे इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले इस प्रकार से एक वाईफाई डोंगल खरीदना होगा, जिसे कि वाईफाई अडाप्टर भी कहते हैं। और यह दोस्तों आपको ऑफलाइन आपके लोकल मार्केट में भी मिल जाएगा, जिसे कि आप किसी भी कंप्यूटर पार्ट्स वाली दुकान से खरीद सकते हैं। यह दोस्तों आपको ढाई सौ से साढ़े तीन सौ के आसपास में आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। या कि दोस्तों अगर आपके पास यह वाईफाई डोंगल नहीं है तो आपका जो मोबाइल चार्जर का डाटा केबल होता है, आप उसका उपयोग करके भी अपने setupbox को इंटरनेट से कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों सभी setupbox पर वह फीचर नहीं होता जिससे कि आप डाटा केबल का उपयोग कर सकें। आपको किसी किसी setupbox पर ही डाटा केबल और साथ साथ वाईफाई डोंगल दोनों का ऑप्शन दोस्तों आपको मिलता है। तो आपको दोस्तों इस वाईफाई डोंगल को खरीद लेना है। अब आपको इसे सामने नहीं लगाना है। क्या होता है कि यह जो वाईफाई डोंगल है कभी-कभी setupbox पर ये जो सामने वाला सॉकेट है तो दोस्तों यहाँ काम नहीं करता है, इसलिए आप हमेशा दोस्तों इसे पीछे की तरफ वाले सॉकेट में लगाएं इस प्रकार से। और आपको दोस्तों यहाँ सिंबल दिखाई देगा कि आपका यह जो वाईफाई डोंगल है कनेक्ट हो चुका है। अब दोस्तों आप अपने मोबाइल के इंटरनेट से इस setupbox को कैसे कनेक्ट करेंगे। अब दोस्तों आपको अपना मोबाइल फ़ोन ले लेना है और आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग ओपन कर लेना है इस प्रकार से। आपको दोस्तों सेटिंग ओपन करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा अदर वायरलेस कनेक्शन का, तो आपको दोस्तों यहाँ ओके करना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर्सनल हॉटस्पॉट का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको दोस्तों इस ऑप्शन को ओपन करना है। तो आपको दोस्तों पर्सनल हॉटस्पॉट का ऑप्शन जो है इसे इस प्रकार से चालू कर देना है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, तो आपको अपने मोबाइल का जो डाटा है तो दोस्तों आपको इस प्रकार से चालू कर देना है। और अब आपको आना है टीवी स्क्रीन पर और आपको दोस्तों अपने डीटीएच के रिमोट का मेनू बटन आपको दबाना है इस प्रकार से। और अब दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क सेटिंग का, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ दोस्तों हमें एक ऑप्शन मिल रहा है नेटवर्क सेटिंग का। तो आपको दोस्तों सेटिंग में जाकर नेटवर्क सेटिंग वाले ऑप्शन पर जाकर रिमोट का ओके बटन दबा देना है। अब आपको क्या करना है, तो आपको दोस्तों अपने रिमोट का जो हरा वाला बटन है इसे आपको दबाना होगा। तो दोस्तों आपको इस प्रकार से हरा बटन रिमोट से दबा देना है। अभी आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल का जो हॉटस्पॉट नेम है DTH न्यूज़ अब तक है। अब दोस्तों अभी आप देख सकते हैं यहाँ लॉक लगा हुआ है, क्योंकि मोबाइल में हमारे हॉटस्पॉट पर पासवर्ड डाला होता है। तो आपको दोस्तों अपने मोबाइल का जो हॉटस्पॉट का पासवर्ड है आपको देख लेना है कि वहाँ क्या डाला हुआ है। आपको दोस्तों रिमोट का ओके बटन दबा देना है इस प्रकार से। और अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि जहाँ पीला स्क्रीन है वहाँ सेव लिखा हुआ है, ऊपर पासवर्ड लिखा हुआ है। तो आपको इस बटन को दबाकर पासवर्ड वाले ऑप्शन पर जाना है और यहाँ दोस्तों आपको रिमोट का ओके बटन दबाना है। और आपको दोस्तों यहाँ अपना जो पासवर्ड है तो आपको दोस्तों पासवर्ड डालना है। और मैं दोस्तों यहाँ अपना पासवर्ड जो है तो डाल देता हूँ। अब दोस्तों पासवर्ड डालने के बाद आपको रिमोट का जो पीला बटन है आपको दबाना है, जिससे कि आपका पासवर्ड सेव हो जाएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ सेव वाले ऑप्शन पर नीचे आना है, इस बटन को दबाकर, और आपको दोस्तों रिमोट का ओके बटन दबाकर इसे सेव कर देना है। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि एक ऊपर की तरफ चक्री चल रही है और यहाँ दोस्तों आपका टिक लग गया है। इसका मतलब कि आपका जो इंटरनेट है, आपका मोबाइल जो है आपके setupbox से कनेक्ट हो चुका है। अब दोस्तों आप यूट्यूब कैसे चलाएंगे, तो आपको अपने रिमोट का मेनू बटन दबाना है। तो मैं दोस्तों जाऊंगा यूट्यूब वाले ऑप्शन पर और आपको यूट्यूब का जो ऑप्शन है, हो सकता है आपके setupbox पर यूटिलिटी वाले ऑप्शन पर मिल जाए। तो आपको दोस्तों जाना होगा यूट्यूब वाले ऑप्शन पर और यहाँ आपको रिमोट का ओके बटन दबा देना है। अब दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना है। आप देख सकते हैं कि हमारा जो यूट्यूब का वीडियो है ओपन हो चुका है। अगर दोस्तों आप सर्च करके कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको जाना है सर्च में, रिमोट का ओके बटन दबाना है और आप दोस्तों यहाँ उस चैनल का नाम डाल सकते हैं और सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ दोस्तों मैं अपने ही चैनल का नाम डाल देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ अपने यूट्यूब चैनल का नाम डाल दिया है, प्रशांत विश्वकर्मा 3.0।
मतलब दोस्तों मैं सर्च करूँगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ बहुत सारे वीडियो आ चुके हैं। अब दोस्तों हम इस बटन को दबाकर यहाँ साइड में आ जाएंगे और हम दोस्तों नीचे जाते हैं और अपना वीडियो जो है तो देखते हैं कि आया कि नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ इमेज नहीं दिख रहा है, इमेज डाउनलोड नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों यहाँ मेरे चैनल का नाम आ चुका है। अब दोस्तों मैं इस वीडियो को ओपन करूँगा, रिमोट का ओके बटन दबाऊँगा तो यह जो वीडियो है ओपन हो जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों आप यूट्यूब का वीडियो अपने सी आर टी टी वी या फिर आप अपने एल ई डी टीवी पर चला सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा जो वीडियो है तो चालू हो चुका है। इस प्रकार से दोस्तों आप यूट्यूब चला सकते हैं। अब मैं बैक हो जाता हूं और आपको दोस्तों कोई दूसरा वीडियो मैं प्ले करके दिखाता हूं। दोस्तों आप देख सकते हैं चालू हो चुका है। अब दोस्तों मैं यहाँ बैक हो जाता हूँ। इस प्रकार से दोस्तों आप अपने फ्री वाले setupbox पर इसे इंटरनेट से कनेक्ट करके यूट्यूब चला सकते हैं। आपके पास चाहे सी आर टी टी वी हो डब्बा वाला या दोस्तों आपके पास एल ई डी टीवी हो, आप यूट्यूब चला सकते हैं। अगर दोस्तों यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।